स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, गैर अधिसूचित, घुमंतु और अर्ध घुमंतु जनजातियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इन्हें विमुक्त जाति के नाम से भी जाना जाता है। दो, उन्हें वर्ष 1972 में भारत सरकार द्वारा आधिकारिक तौर पर विमुक्त कर दिया गया था। तीन, वे कुल भारतीय आबादी का लगभग 20% हिस्सा बनाते हैं। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। विमुक्त, घुमंतु और अर्ध घुमंतु जनजातियां, इन्हें विमुक्त जाति के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि ये समुदाय सबसे अधिक असुरक्षित और वंचित हैं। अतः कथन एक सही है। ब्रिटिश शासन के दौरान आपराधिक जनजाति अधिनियम 1871 जैसे कानूनों के तहत गैर अधिसूचित समुदायों को जन्मजात अपराधी के रूप में अधिसूचित या अंकित किया गया था। उन्हें वर्ष उन्नीस सौ बावन में भारत सरकार द्वारा आधिकारिक तौर पर गैर अधिसूचित कर दिया गया था। अतः कथन दो सही नहीं है। भारत में लगभग 10% आबादी गैर अधिसूचित, घुमंतु और अर्ध घुमंतु जनजातियों से बनी है। अतः कथन तीन सही नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। विश्व निवेश रिपोर्ट निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी की जाती है? ए विश्व बैंक, बी व्यापार एवं विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन यानी अंकटाड, सी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, डी विश्व आर्थिक मंच। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी व्यापार एवं विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन अंकटाड। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। विश्व निवेश रिपोर्ट, यह रिपोर्ट व्यापार एवं विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन अंकटाड द्वारा जारी की जाती है। यह रिपोर्ट संपूर्ण विश्व में क्षेत्रीय तथा राष्ट्र स्तर पर प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई के रुझान एवं विकास में इसके योगदान को बेहतर बनाने के उद्देश्य से की गई पहलों पर केंद्रित है। अतः विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, राजकोषीय घाटा सरकार की कुल ऋण ग्रहण आवश्यकताओं को दर्शाता है। दो, अधिक राजकोषीय घाटा का तात्पर्य सरकारी ऋण ग्रहण में वृद्धि से है, जिससे अर्थव्यवस्था के भीतर ब्याज दरों में गिरावट आती है। तीन, भारत निरंतर राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 के लक्ष्य को पूरा कर रहा है, जिसके तहत राजकोषीय घाटे को सकल घरेलू उत्पाद के 3% तक सीमित करने की आवश्यकता होती है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं?
ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। राजकोषीय घाटा राजस्व प्राप्तियों व गैर ऋण पूंजीगत प्राप्तियों तथा कुल व्यय के बीच का अंतर है। अन्य शब्दों में राजकोषीय घाटा सरकार की कुल ऋण ग्रहण आवश्यकताओं को प्रतिबिंबित करता है, अतः कथन एक सही है। उच्च राजकोषीय घाटे का आशय सरकार द्वारा अधिक ऋण ग्रहण किए जाने से है, जिसके परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था में ब्याज की दरें बढ़ती हैं। अतः कथन दो सही नहीं है। भारत में राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 के तहत केंद्र सरकार को अपने राजकोषीय घाटे को सकल घरेलू उत्पाद के तीन प्रतिशत तक कम करने की आवश्यकता है। बता दें कि भारत इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए संघर्ष कर रहा है। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना यानी पीएमबीजेपी वर्ष 2022 में रसायन और उर्वरक मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी। दो, इस योजना के अंतर्गत उर्वरक सब्सिडी योजना के तहत आने वाले सभी उर्वरक निर्माताओं द्वारा उर्वरकों के लिए एक ही ब्रांड और लोगों का उपयोग करना आवश्यक है। तीन, इस योजना का उद्देश्य संपूर्ण देश में उर्वरक ब्रांडों का मानकीकरण करना है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना यानी पीएमबीजेपी वर्ष 2022 में रसायन और उर्वरक मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी, अतः कथन एक सही है। इस योजना के तहत उर्वरक सब्सिडी योजना के अंतर्गत आने वाले सभी उर्वरक निर्माताओं द्वारा उर्वरकों के लिए एक ही ब्रांड और लोगों का उपयोग करना आवश्यक है, अतः कथन दो सही है। इस योजना का उद्देश्य संपूर्ण देश में उर्वरक ब्रांडों का मानकीकरण करना, उर्वरकों की उपलब्धता एवं गुणवत्ता के बारे में किसानों के भ्रम को दूर करना, साथ ही लागत को कम करना एवं उर्वरकों की उपलब्धता को बढ़ाना तथा देश भर में उर्वरकों की परिवहन लागत को कम करना है। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी आईसीजे के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह पंद्रह निर्वाचित स्वतंत्र न्यायाधीशों से बना एक निकाय है। दो, न्यायाधीशों का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। तीन, संस्थागत निरंतरता सुनिश्चित करने के लिए न्यायालय के एक तिहाई यानी पांच न्यायाधीश हर तीन वर्ष में चुने जाते हैं। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी आईसीजे यह पंद्रह निर्वाचित स्वतंत्र न्यायाधीशों से बना एक निकाय है, अतः कथन एक सही है। इसके न्यायाधीशों का कार्यकाल नौ वर्ष का होता है, अतः कथन दो सही नहीं है।
संस्थागत निरंतरता सुनिश्चित करने के लिए न्यायालय के एक तिहाई यानी पांच न्यायाधीश हर तीन वर्ष में चुने जाते हैं, अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, विस्तारित निधि सुविधा यानी EFF के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, EFF संरचनात्मक कमजोरियों के कारण मध्यम अवधि के भुगतान संतुलन के मुद्दों का सामना कर रहे देशों को वित्तीय सहायता प्रदान करती है। दो, उन्नत देश पूरी तरह से EFF पर निर्भर हैं, जबकि कम आय वाले देश बाहरी वित्त पोषण के लिए पूरी तरह से विस्तारित क्रेडिट सुविधा यानी ECF पर निर्भर है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। विस्तारित निधि सुविधा यानी EFF के तहत उन देशों को वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है जो संरचनात्मक कमजोरियों के कारण मध्यम अवधि के भुगतान संतुलन की गंभीर समस्याओं का सामना कर रहे हैं, जिन्हें संबोधित करने के लिए अधिक समय की आवश्यकता होती है। देशों को मध्यम अवधि के संरचनात्मक सुधारों को लागू करने में मदद के लिए EFF दीर्घकालिक कार्यक्रम भागीदारी और पुनर्भुगतान अवधि प्रदान करता है, अतः कथन एक सही है। सभी सदस्य देश वर्तमान या संभावित बाह्य वित्त पोषण की आवश्यकता के चलते अक्सर उन्नत और उभरते बाजार का उपयोग करते हैं, लेकिन कम आय वाले देश कभी-कभी विस्तारित क्रेडिट सुविधा यानी ECF के साथ EFF का उपयोग करते हैं, अतः कथन दो सही नहीं है। अगला प्रश्न है, एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना यानी ONORC के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह लाभार्थियों को स्वतंत्र रूप से अपने डीलर या वितरक का चयन करने की अनुमति देती है, गलत आवंटन या गड़बड़ी के मामले में तुरंत स्विच करने की सुविधा देती है। दो, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 यानी NFSA के लाभार्थी अपने मौजूदा राशन कार्ड और बायोमेट्रिक या आधार प्रमाणीकरण का उपयोग करके किसी भी उचित मूल्य की दुकान से देश भर में पूर्ण या आंशिक खाद्यान्न का आसानी से दावा कर सकते हैं। तीन, सरकार ने ONORC योजना का अधिकतम लाभ उठाने के लिए मेरा राशन मोबाइल एप्लीकेशन भी शुरू किया है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना यानी ONORC। ONORC लाभार्थियों को अपना डीलर या वितरक का चयन करने का अवसर भी देता है। गलत आवंटन के कई मामलों या गड़बड़ी का कोई भी मामला होने पर लाभार्थी तुरंत दूसरी FPS दुकान पर स्विच कर सकता है।
अतः कथन एक सही है। यह प्रणाली राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 यानी एनएफएसए के सभी लाभार्थियों, विशेष रूप से प्रवासी लाभार्थियों को बायोमेट्रिक या आधार प्रमाणीकरण के साथ मौजूदा राशन कार्ड के माध्यम से देश में किसी भी उचित मूल्य की दुकान से पूर्ण या आंशिक खाद्यान्न क्रय करने की अनुमति देती है। अतः कथन दो सही है। सरकार ने ओ एन ओ आर सी योजना का अधिकतम लाभ उठाने के लिए मेरा राशन मोबाइल एप्लीकेशन भी शुरू किया है। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, Shumang Leela जिसे हाल ही में समाचारों में देखा गया था, का सबसे अच्छा वर्णन करती है? ए, मणिपुर के रंगमंच का एक पारंपरिक रूप। बी, आम की हाल ही में खोजी गई एक प्रजाति। सी, गणतंत्र दिवस पर पुरस्कार विजेता रही केरल की झांकी। या डी, इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, मणिपुर के रंगमंच का एक पारंपरिक रूप। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। Shumang Leela. Shumang Leela पारंपरिक मैतेई नाटक है। यह मणिपुर में रंगमंच का एक पारंपरिक रूप है जिसमें महिला कलाकारों की भूमिका पुरुषों द्वारा तथा महिला थिएटर समूह के मामले में पुरुष पात्रों का मंचन महिला कलाकारों द्वारा किया जाता है। इसकी शुरुआत राजघरानों के लिए एक हास्य शैली के रूप में हुई थी, जो सामूहिक शिक्षा, मनोरंजन और विश्राम के एक प्रभावशाली माध्यम के रूप में विकसित हुई। अतः विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, nehru report के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, nehru report में पूर्ण स्वशासन, संप्रभुता और ब्रिटिश शासन से पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की गई। दो, इस रिपोर्ट को कांग्रेस के भीतर सार्वभौमिक समर्थन नहीं मिला। बोस और जवाहरलाल नेहरू जैसे नेताओं ने इसका पूर्ण स्वतंत्रता का समर्थन किया। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। nehru report में मांग की गई कि भारत को ब्रिटिश साम्राज्य के भीतर प्रभुत्व का दर्जा दिया जाए, अतः कथन एक सही नहीं है। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में ऐतिहासिक पूर्ण स्वराज प्रस्ताव पारित किया गया, जिसमें पूर्ण स्वशासन या संप्रभुता और ब्रिटिश शासन से पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की गई। nehru report को कांग्रेस के भीतर सार्वभौमिक समर्थन नहीं मिला। बोस और जवाहरलाल नेहरू जैसे नेताओं ने डोमिनियन स्टेटस के बजाय ब्रिटिश साम्राज्य से पूर्ण स्वतंत्रता का समर्थन किया, अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, INSAT-3DR के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी मौसम पूर्वानुमान और निगरानी उद्देश्यों के लिए INSAT-3DR उपग्रह डेटा का प्रयोग करता है। दो, यह भारत का उन्नत मौसम विज्ञान उपग्रह है जो एक इमेजिंग सिस्टम और एक वायुमंडलीय साउंडर से सुसज्जित है। तीन, इनसैट थ्री डी उपग्रह पर आर जी बी यानी लाल, हरा, नीला इमेजर से छवियों का रंग सौर परावर्तन, प्रदीप्ति और तापमान पर निर्भर करता है। उपरोक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग मौसम पूर्वानुमान या निगरानी उद्देश्यों के लिए इनसैट थ्री डी और INSAT-3DR उपग्रह डेटा का प्रयोग करता है, अतः कथन एक सही है। INSAT-3DR भारत का उन्नत मौसम विज्ञान उपग्रह है जो एक इमेजिंग सिस्टम और एक वायुमंडलीय साउंडर से सुसज्जित है, अतः कथन दो सही है। एक वायुमंडलीय साउंडर यह आकलन करता है कि हवा के एक स्तंभ के भौतिक गुण ऊंचाई के साथ किस प्रकार परिवर्तित होते हैं। इसमें दीर्घ तरंगे से लेकर लघु तरंगे बैंड और एक दृश्य बैंड तक कई इंफ्रारेड चैनल होते हैं। इनसैट थ्री डी उपग्रह पर आर जी बी यानी रेड ग्रीन ब्लू इमेजर से छवियों का रंग दो कारकों पर निर्भर करता है। सौर परावर्तन, यह किसी सतह द्वारा परावर्तित सौर ऊर्जा की मात्रा और उस पर आपतित सौर ऊर्जा की मात्रा का अनुपात होता है। प्रदीप्ति तापमान, यह किसी वस्तु के तापमान और उसकी सतह की संगत प्रदीप्ति के बीच का संबंध है, अतः कथन तीन सही है। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह ब्रह्मपुत्र घाटी बाढ़ के मैदान में एकमात्र सबसे बड़ा अविभाजित और प्रतिनिधि क्षेत्र है। दो, यहाँ पर एक दुर्लभ सुनहरे रंग के बाघ बंगाल टाइगर के रंग का प्रतिरूपण को देखा गया। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।